Hello friends, welcome to creating wealth. तो आज हम बात करेंगे टेक्सटाइल सेक्टर से एक स्टॉक के बारे में और जानेंगे कि company किन प्रोडक्ट्स में जो है डील करती है, company के आगे क्या Future plans हैं और उसको देखते हुए स्टॉक का क्या Target हो सकता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो company का नाम है PDS लिमिटेड। पीडीएस की अगर बात करें टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर बहुत ही बेहतरीन ये company है। इनके अगर प्रोडक्ट्स की अगर बात करेंगे, मैं आपके सामने जो है इसका डिटेल्ड जो है एक एनालिसिस रखूंगा आपके सामने। Company जो है काफ़ी जो है मैन्युफैक्चरिंग करती है टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर, जो है काफ़ी प्रोडक्ट्स की जो है मैन्युफैक्चरिंग करती है और प्रोवाइड कराती है। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है एक इनकी कैपेसिटी, मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी की अगर बात करिए तो बांग्लादेश, श्रीलंका और इंडिया, जहाँ पे जो है company इनकी जो है मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी जो है इनके पास में मौजूद है। बेहतरीन company पीडीएस की अगर बात करें और idea factory, design centre, product development, manufacturing centre and showrooms, हर चीज़ जो है company के पास में मौजूद है। आप देखेंगे एक्सपर्टीज की अगर बात करें तो 150 प्लस इनके पास में जो है डिजाइनर्स हैं। ग्लोबल ब्रांड्स एंड रिटेलर्स की बात करें 190 प्लस कस्टमर्स हैं। ग्लोबल प्रेजेंस देखेंगे 22 कंट्रीज के अंदर है इनकी। इनकी स्ट्रेंथ की अगर बात करें तो 3000 प्लस एम्प्लॉयज हैं इनके साथ में। एसोसिएट्स की अगर बात करें 5000 प्लस फैक्ट्री स्टाफ है। नेटवर्क की बात करें तो 50 प्लस ऑफिसेस हैं इनके। तो यहाँ पे अगर देखेंगे आप ग्लोबल प्रेजेंस इनकी तो एक अच्छे खासे एरिया में जो है इनकी ग्लोबल प्रेजेंस है। यूएस, कनाडा, चिली एंड यहाँ पे यूके देख सकते हैं आप। बेहतरीन जो है company ने अपना पूरा जाल बिछा रखा है ऑल ओवर वर्ल्ड की अगर बात करा जाए तो। साउथ अफ्रीका, दुबई, इंडिया में देख सकते हैं आप, श्रीलंका एंड इंडिया, बांग्लादेश, ये एरिया जो है company के, जहाँ पे सेल्स एंड डिजाइन की अगर बात करें तो ये सारा का सारा एरिया एरिया जो है company कवर करती है सेल्स एंड डिजाइन के अंदर। सोर्सिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग की अगर बात करी जाए तो ये एरिया है जहाँ पे जो है company सोर्सिंग एंड मैन्युफैक्चरिंग का जो है काम करती है। अभी रिसेंटली जो है company ने कुछ चीज़ें जो है चेंज की हैं, जिसमें देख सकते हैं आप। तो company जो है कुछ चीज़ें जो है चेंज कर रही है, जिसमें अपना कॉर्पोरेट नेम, तो पहले पीडीएस मल्टीनेशनल से इन्होंने जो है पीडीएस लिमिटेड कर दिया उसको, logo and augmenting of diversifying board and directors and website revamp भी कर रही है। तो यहाँ पे देख सकते हैं पहले जो है company ये थी, ये इनका जो है लोगो था पीडीएस मल्टीनेशनल करके, अब ये हो गया पीडीएस लिमिटेड हो गया।
With the change in their name and logo, they continue using innovation, design and the ethical approach to forge a better future. New and dynamic makeover of their website. तो पहले इस तरीके से थी वेबसाइट, अब ये थोड़ा मेकओवर हो गया इसका, जिस तरीके से आप जो है देख रहे होंगे यहाँ पे, ये इन्होंने जो है वेबसाइट को जो है चेंज किया है। एंड साथ के साथ जो है स्ट्रेंथनिंग जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स के अंदर जो है इन्होंने की है। The diverse and global expertise recently added to the platform. And, uh, ये इनके सारे जो है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स हैं एंड चेंज किया है रजिस्टर्ड एड्रेस। PDS Multinational की अगर बात करें तो कंपनी ने जो है जिस तरीके से परफॉर्मेंस दिखाई है हाफ ईयरली एंड क्वार्टरली के हिसाब से, बहुत ही बेहतरीन जो है इनकी परफॉर्मेंस आती हुई दिखी है। प्रॉफिटेबिलिटी के लिहाज से, एबिटडा एंड, um, एबिटडा मार्जिन, हर तरीके से जो है कंपनी ने बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाई है इस बार। एंड, uh, जिस तरीके से जो है कंपनी के जो मैनेजमेंट हैं वो बहुत ही एक ग्रोथ को लेके बहुत ही पॉजिटिव है, तो आगे जो है कंपनी एक बढ़िया परफॉर्मेंस दिखाने के लिए बिल्कुल रेडी है। अब मैं आपके सामने जो है इनकी और एक डिटेल्ड एनालिसिस रखता हूं, तो जिसमें आप देखेंगे यहाँ पे 30% R O C, 34% R O E, इस तरीके से आप देखेंगे तो top line, top line growth 18% की ग्रोथ है। क्वार्टर टू एफ वाई ट्वेंटी टू की बात करें तो हाफ ईयरली के हिसाब से देखेंगे तो 35% ईयर ऑन ईयर की स्ट्रेटेजिक बिजनेस डेवलपमेंट एक्सपेंड कर रही है अपनी, अपने आप को जो है न्यू ज्योग्राफीज एंड कैटेगरीज के अंदर <clears throat> एक्सपेंड कर रही है अपने बिजनेस को, North America business, expanding the North America business हम देख रहे हैं। लॉन्चिंग ब्रांड इन इंडिया, कुछ और ब्रांड्स भी जो है इन्होंने इंडिया के अंदर जो है लॉन्च की हैं। वेंडर नेटवर्क भी जो है कंपनी बढ़ा रही है वियतनाम में, जिस तरीके से ये बोल रहे हैं their target is to grow 2 times in 4 year from Turkey and surrounding region operations and strengthening vendor network, entered strategic partner in partnership in Sri Lanka. तो श्रीलंका में जो है इन्होंने स्ट्रेटेजिक एक पार्टनरशिप भी जो है की है Rich Light Export Limited and Rainbow Fashion Private Limited के साथ।
Company का बिजनेस <clears throat> मॉडल आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो company का जो वेरिएशन है, रेवेन्यू ब्रेकअप जो है आप यहाँ पे देखें तो इसमें ladies wear, men's wear, children wear and essentials and others. तो सबसे ज्यादा जो है इनका आता है ladies wear and men's wears and children wears से, उसके बाद में फिर essentials एंड अदर्स से। ज्योग्राफिक वाइज अगर देखेंगे तो यूके यूरोप से जो है इनका सबसे ज्यादा जो है एक रेवेन्यू आता है 80%, नॉर्थ अमेरिका से 14%, एशिया एंड मिडिल ईस्ट से आता है 3%। तो यूके एंड यूरोप पे सबसे ज्यादा जो है company का एक रेवेन्यू जो है डिपेंड करता है। रिसेंटली company ने जो है एक company का जो है एक्विजिशन भी जो है किया है। तो यहाँ पे देखेंगे तो SOT garment India private limited, इसको जो है इन्होंने एक्वायर किया है। इससे फायदा जो है company क्या कर रही है कि एक्सपेंड कर रही है एंड क्रिएट करेगी अपॉर्चुनिटी इंडियन फैशन मार्केट के अंदर एंड अपैरल बिजनेस के अंदर। तो ये थोड़ा company को और एक फायदा मिलेगा आने वाले टाइम में इससे भी। और company जो है अभी स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप इन्होंने जी जो है की है with Techno Design GmbH for an exclusive sourcing from India and Sri Lanka. तो देख सकते हैं अभी इन्होंने जो है यहाँ से भी जो है पार्टनरशिप स्टार्ट की है एस ओलिवर ग्रुप के साथ में। And PDS platform is further augmenting its brand positioning and corporate government. इस तरीके से अगर देखा जाए, जिस तरीके से जो है company जो है काम कर रही है और जिन प्रोडक्ट को, जिन और जिन चीज़ों को जो है company बना रही है, तो एक बेहतरीन company और बढ़िया जो है शानदार जो है इनको आने वाले टाइम में इनका जो है परफॉर्मेंस रहने के चांसेस हैं ज़्यादा से ज़्यादा। और सबसे बड़ी बात कि ये company जो है टेक्सटाइल सेक्टर के अंदर है और टेक्सटाइल सेक्टर में एक अच्छी खासी जो है डिमांड भी इस समय पे मौजूद है। तो company जो है हर कैटेगरी के लिए जो है प्रोडक्ट बनाती है, जिसमें mens, वुमेन्स एंड kids आते हैं। तो कुछ और fundamental अगर देखा जाए तो company का, तो आप देखेंगे तो यहाँ पे करीब करीब 77 की ईपीएस है इनकी, शानदार ईपीएस। मार्केट कैप ज्यादा ना होने के बाद भी देख सकते हैं ईपीएस बहुत ही शानदार है। 4000 का मार्केट कैप है, स्मॉल कैप company है, 1 की डिविडेंड यील्ड है, 10 की फेस वैल्यू है।
डिविडेंड ट्रैक रिकॉर्ड अगर देखेंगे 2021 में जरूर इसने जो है डिविडेंड दिया, इससे पहले कुछ नहीं दिया, लेकिन दिया भी है तो एक बढ़िया दिया है, सोलह रुपए के आसपास का। रेवेन्यू सत्रह अठारह के बाद में रेवेन्यू जरूर जो है बढ़ा है और उन्नीस बीस इक्कीस के अंदर जो है रेवेन्यू ठीक ठाक आता हुआ दिखा है। प्रॉफिटेबिलिटी में जो है चार चाँद लग गए हैं। सत्रह अठारह उन्नीस बीस का अगर देखेंगे तो इनसे तो बहुत ही लंबी जो है दीवार बनी है 2021 के अंदर, मतलब बढ़िया रेवेन्यू जो है जनरेट किया है। डेप्ट भी कंपनी ने उसको देखते हुए जो है डेप्ट भी कम किया है, ये काफी अच्छा खासा काम किया है। 2020 से 2021 देखेंगे तो जस्ट जो है हाफ सी जो है डेप्ट रह गई है इनकी। क्वार्टर ऑन क्वार्टर परफॉर्मेंस बहुत ही शानदार जो है आ रही है। ये सितंबर वाली जो रेवेन्यू की अगर लाइन अगर देखेंगे तो प्रीवियस फोर क्वार्टर को आप जो है इसने कंप्लीटली जो है ढक दिया है। प्रॉफिटेबिलिटी के हिसाब से भी बहुत ही शानदार जो है प्रॉफिटेबिलिटी आई है इनकी year on year quarter on quarter दोनों तरीके से। प्रोमोटर्स के पास में अनचेंज्ड होल्डिंग जो है मौजूद है एंड uh, सेठ फैमिली जो है इनके प्रोमोटर्स हैं। एंड uh, बात करेंगे एफ आई आई के पास में तो L T S investment and premier, premier investment fund के पास में जो है होल्डिंग मौजूद है। एंड uh, अगर बात करें म्यूचुअल फंड का तो म्यूचुअल फंड का कुछ खास जो है इसमें एक स्टेक मौजूद नहीं है। थर्टीन परसेंट की आर ओ ई है और डेप्ट है हालाँकि धीरे धीरे, लेकिन कंपनी ने काफी कुछ जो है डेप्ट कम किया, हो सकता है आगे भी जो है ये डेप्ट कम करती हुई दिखे। तो फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छे लगे तो आप लाइक जरूर करिएगा। अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें और हमारे मेंबरशिप प्रोग्राम को अगर आपको जो है अवेल करना है तो आप हमें जो है टेलीग्राम चैनल पे कांटेक्ट कर सकते हैं। बात करें स्टॉक के चार्ट पैटर्न की तो चार्ट पैटर्न बहुत ही शानदार है। एक अच्छा खासा जो है कंसोलिडेशन होने के बाद में स्टॉक में जो है एक बढ़िया जो है इसका चार्ट पैटर्न जो है बना हुआ है। तो यहाँ पे अगर देखेंगे तो आपको जो है ग्रीन कैंडल ज्यादा दिखेंगी, रेड कैंडल तो एक बीच में बस ये फंसी है। तो यहाँ पे जो है हम ये वाला जो है बेस लेके चल रहे हैं 2021 का स्टार्टिंग। उसके बाद में देखेंगे तो स्टॉक ने रुकने का नाम नहीं लिया है, धीरे धीरे करके जो है स्टॉक अपसाइड में ही है, अप ट्रेंड के अंदर ही है। और यहाँ पे अगर बात करा जाए तो स्टॉक का जो है करीब करीब बारह सौ तीस रुपए से लेके और एक हजार सतहत्तर, मतलब वन जीरो सेवन फाइव से लेके और बारह सौ तीस के बीच का जब तक ये एरिया है और जब तक इसको नहीं जो है ब्रेक करता ये स्टॉक, जब तक कहीं भी कोई भी प्रॉब्लम नहीं है स्टॉक के अंदर।
स्टॉक बिल्कुल अपने जो है एक बुलिश ट्रेंड में जो है मौजूद है। स्टैगर्ड वे में इसको लेना चाहिए बजाय एक जगह पे जो है अपना पैसा लगाने के, क्योंकि स्टॉक ने बढ़िया रैली दिखा भी दी है, कंसोलिडेशन हुआ या यहाँ से डाउनफॉल हुआ तो वहां पे जो है आप फंस भी सकते हैं ऊपर के भाव पे। तो स्टैगर्ड वे में अगर आप लेंगे तो अगर डाउन जाएगा तो वहां भी जो है आप ले पाएंगे अमाउंट जो है स्टॉक में अपनी स्टेक। यहाँ से लेकिन अगर बढ़ने की अगर बात करें तो आने वाला अगर एक से डेढ़ साल की अगर बात करें, company जिस तरीके से जो है स्ट्रेटेजिक इन्होंने जो है पार्टनरशिप की है, जिस तरीके से अपने कारोबार को जो है बढ़ा रही है, जिस तरीके से और भी जो है एरिया में अपना कारोबार जो है फैला रही है, यहाँ से जो है करीब करीब ये स्टॉक आपको बड़े ही आराम से बाईस सौ पचास रुपए से चौबीस सौ रुपए तक जो है जाता हुआ दिख सकता है, एक से डेढ़ साल का अगर आप एक जो है व्यू लेके चल रहे हैं तो। और company वाकई में इस तरीके से जो है परफॉर्मेंस दिखाती है तो वो भी देखने वाली बात है, क्योंकि स्टॉक बहुत अच्छा खासा जो है भाग भी चुका है, रिवार्ड बहुत अच्छा खासा स्टॉक ने दे भी दिया है। करीब करीब देखेंगे तो ढाई सौ रुपए से जो स्टॉक ने चलना स्टार्ट किया है, तो अच्छा खासा जो है स्टॉक भागा भी है, तो उसको भी जो है नजरअंदाज ना करें, स्टैगर्ड वे में लेंगे ज्यादा अच्छा रहेगा, बजाय एक जगह पे अपना जो है पैसा फंसाने के। स्टॉक से रिलेटेड अगर कोई और भी क्वेरी है तो आप हमें जो है कमेंट करके पूछ भी सकते हैं। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा जो है शेयर करने की कोशिश करें। Thank you.